Hi friends, welcome back to your own channel R J Madhura. बहुत बहुत स्वागत है दिल से आपका आपके खुद के चैनल पे। आपके आसपास कुछ लोग हैं जो आपकी हर बात में खिलाफत करते हैं। आप कुछ भी कहे, चाहे जितनी भी सही बात हो, वो आपके खिलाफ ही होते हैं। और ये पूरे झुंड का कोई एक लीडर है जो इनको मिसगाइड करते हैं आपके खिलाफ। ये पर्सन क्यों आपके खिलाफ हैं, क्या इनकी मंशा है, आइए देखते हैं आज की रीडिंग में। Why these people, a group of people always oppose you, and who is the one who is misguiding them and why? अगर कोई ग्रुप आपका आपके खिलाफ रहता है तो डेफिनेटली कोई रीजन होना चाहिए। और इस ग्रुप को जो लीड करते हैं, आ गई डेविल एनर्जी जो ऐसे रीडिंग में हमको चाहिए होती है। क्या है इनके खोपड़ी में, क्या चल रहा है आपके लिए ये पर्सन की? फ्रेंड्स, ऐसी रीडिंग में एक तो डेविल एनर्जी और इनको मिसगाइड करने वाली कोई मिडिल एज्ड फीमेल है। ऑफ कोर्स ये जनरल रीडिंग है, मेल भी हो सकते हैं। Just a minute friends, male भी हो सकते हैं, लेकिन फीमेल एनर्जी बहुत स्ट्रांग है जो आपके खिलाफ ये पूरे ग्रुप को मिसगाइड करती हैं। ये चाहती है कोई आपकी फेवर में बात ही ना करे। अगर आप कभी अड़के भी खड़े हो जाते हैं ना, तो ये आपको ऐसा फील कराते हैं कि आप जो भी कहते हैं या करते हैं ये सब मूर्खों वाली हरकतें हैं। जानबूझ के आपका आपकी जो इमेज है ना, जबकि आप इतने सीरियस पर्सन हैं, सीरियस इन the sense मैं ये नहीं कहूंगी कि हर वक्त आप सीरियस रहते हैं, संजीदा हैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को लेकर, लेकिन ये हमेशा देखो टावर कार्ड आया है, हैंगमैन कार्ड आया है, डेविल, और डेविल के साथ ही है स्वॉर्ड्स, और फिर I mean queen of swords, और हैंग्ड मैन के साथ आया है the fool card, और उसके नीचे the moon. ये बहुत सारी जो एक आपके खिलाफ जो ये करती है ना षड्यंत्र या प्लानिंग या लोगों को मिसगाइड, ये इसलिए कि आपकी जो ताकत है, आपकी जो एनर्जी है, आपकी जो ऑरा है, उससे इनको डर लगता है। और इनको पता है कि आप एक ऐसे बंदे या बंदी हैं जो लाइफ में कुछ भी कर गुजर सकते हैं। You are one man army. आपके लिए जो एक सही वर्ड ये समझते हैं जो कि आप हैं, you are one man army. तो आप अकेले ही सबके लिए काफी हैं। तो ऐसे में कमजोर लोग क्या करते हैं, आपके खिलाफ ग्रुप खड़ा करते हैं, गुट खड़ा करते हैं। आपकी हर बात को काटना, आपको नॉन सीरियस आपकी इमेज को क्रिएट करने की कोशिश करना, ये हमेशा इस बात की कोशिश करती रहती है। उसकी वजह जैसे कि मैंने ऑलरेडी बताई, आपकी जो एक एक अड़ियलपना है आप में, एक जिद्दीपना है जो इनको बहुत ही खलता है। इसके अलावा फ्रेंड्स मैं आपको एक चीज और बताना चाहूंगी, डेविल और मून कार्ड के साथ जो उसके ऊपर टावर, डेविल, मून, ये आपके खिलाफ ब्लैक मैजिक भी प्रैक्टिस करती है। ये सबको आपके खिलाफ खड़ा करती है। और आप अपने नाखून और अपने बालों का ध्यान रखिए फ्रेंड्स, ये आपके नाखून और बालों को चुराने की कोशिश करती है क्योंकि सबसे ज्यादा ब्लैक मैजिक इन पर काम करता है। अगर आप ये सोचेंगे ऐसा क्यों है, तो ऐसा इसलिए है कि छह महीने तक जब आप बाल काट लेते हैं या नाखून काट लेते हैं, छह महीने तक कम से कम इनकी जो एनर्जी है ना कटो कटे हुए नाखून और बालों की, वो आपके साथ जुड़ी रहती है। इसीलिए पुराने जमाने में जब कहते थे ना कि नाखून काट कर एक जगह पे फेंक दो, किसी को पता ना चले, बाल का गुच्छा बना के उसे जला दो या फेंक दो, उसका रीजन यही होता था कि किसी के हाथ ये लग जाए ना तो उसके लिए ब्लैक मैजिक करना आपके खिलाफ इजी हो जाता है। तो ये जो लेडी है ये आपके खिलाफ, क्योंकि ये डेविल कार्ड आया है, आपको बहुत केयरफुल रहना चाहिए अपने बालों को और नाखूनों को लेकर। आप केयरफुल रहिए अपनी हर चीज को लेकर जो इनके हत्थे चढ़ सकती है। इनके हाथ में आपकी कोई चीज नहीं आनी चाहिए, आपके कपड़े, इनके हाथ से खाना पीना आपको नहीं है, क्योंकि ये ब्लैक मैजिक प्रैक्टिशनर भी हैं। ये ग्रुप को आपके खिलाफ खड़ा करती हैं ताकि आप कमजोर पड़े। जब इतने लोग ये सोचते हैं कि जब बहुत लोग झूठ भी कहेंगे ना तो दूसरों की नजर में वो सच साबित हो जाएगा। ऑफ कोर्स इनका झूठ कुछ देर तक सच लगता है दूसरों को, लेकिन लोग आपको भी जानते हैं और इनको भी जानते हैं। सही गलत में डिफरेंस करना लोगों को आता है, लेकिन होता क्या है जब स्टार्टिंग में ये लोग बहुत हावी हो जाते हैं ना आप पर, तो कई बार आपको भी लगता है बहुत लोग आपसे दूर हो चुके हैं इनकी वजह से। लेकिन आपको घबराने की जरूरत नहीं है। इनका जो इनकी जो करनी है, इनका जो karma है, ये इन पर ही भारी पड़ेगा किसी दिन। आपकी, मैं ये कहूंगी, पर्सनैलिटी से, आपकी अपीयरेंस से आपको जो प्यार मिलता है कुछ लोगों से, उससे भी इनको बहुत जेलसी है। वैसे आप ऐसे पर्सन हैं जो बहुत जल्दी लड़ाई झगड़ों में नहीं पड़ते। मेरे ज्यादातर व्यूअर्स, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो हो सकता है कुछ मेरे व्यूअर्स ऐसे हों जो तुरंत ही हिसाब किताब कर ही लेते हैं बराबर, लेकिन मेरे ज्यादातर व्यूअर्स ऐसे हैं जो तुरंत ही किसी डिसीजन पर नहीं आते। आप ढील देते हैं, आप मौका देते हैं, पतंग को उड़ने देते हैं और फिर सही वक्त देके आप पतंग को काट भी देते हैं। लेकिन इसके बावजूद भी ये जो हैंगमैन का कार्ड है, फूल का कार्ड है, ये दिखाता है कि आप इनको ढील देते हैं कई बार इसलिए नहीं कि आप इनसे डरते हैं, आप इसलिए देते हैं कि आपको घर के माहौल में या आसपास के माहौल में शांति चाहिए। आप नहीं चाहते कि आपके कुछ कह देने से इस पर्सन की इज्जत ऐसी उतर जाए कि वो फिर किसी को नजर दिखाने काबिल ना रहे।
बस उस प्रॉब्लम से इसे बचाने के लिए आप अब तक चुप रहे हैं, लेकिन आपको पता है कि जिस दिन आप इनसे भिड़ गए ना, जिस दिन आपने अपने सिंग इनके सिंग के साथ मिला दिए, भिड़ दिए, ये पर्सन आपके सामने कहीं भी टिकने वाले नहीं है। तो इनको आपकी पर्सनैलिटी से जो इज्जत आपको लोगों से मिलती है उससे, और आपका जो एक अड़ियलपना है ना, वो ये इस चीज को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। कहीं ना कहीं इनको लगता है आप इनकी इनके खिलाफ कहीं दूसरों को ना करते, जो कि आपकी फितरत ही नहीं है कि लोगों को किसी के खिलाफ कर देना, वो भी बिना वजह। ऑफ कोर्स अगर आप ऐसा कभी करेंगे भी तो उसके पीछे कोई वजह जरूर रही, रहेगी, लेकिन इनको डर लगता है कि इससे पहले आप दूसरों को उनके खिलाफ करें, उन्होंने दूसरों को आपके खिलाफ करना शुरू कर दिया है, जो कि आपकी हर बात में आपके खिलाफ खड़े रहते हैं। आपको आश्चर्य भी कई बार होता है कि ऐसा तो मैंने कुछ कहा नहीं है कि इतनी खिलाफत करनी पड़े, पर ये इनका जो लीड किया हुआ ग्रुप है ये आपके खिलाफ ही प्रदर्शन करता है। और प्रदर्शन का मतलब ये नहीं कि रास्ते पे निकल आते हैं, मतलब आपको हर बात में इस तरह से काटते हैं, आपको इस तरह से दबाने की कोशिश करते हैं कि आपकी आवाज दब जाए। आप इस बात से बहुत ज्यादा तंग आ भी चुके हैं, लेकिन आपकी जो एनर्जी है ना वो हाई प्रीस्ट की है कि जब तक आप चुप रहे ना, चुप रहे, कि कहते हैं ना कि जब तक मैं अच्छा हूं मैं बहुत अच्छा हूं, पर जिस दिन मैं बुरा बनूंगा या मैं बुरी बनूंगी वो दिन आपके लिए यादगार रहेगा। तो आप अभी उस एनर्जी में हैं। जिस दिन आप फट पड़ेंगे ना, इनके लिए टावर मोमेंट आएगा। खैर आपके लिए इस वक्त ये टावर मोमेंट है, लेकिन जिस दिन आप फट जाएंगे इनके लिए ये टावर मोमेंट जरूर आएगा। वैसे कुछ लोग हैं जो आपके फेवर में भी खड़े हैं, मैं ऐसा नहीं कहूंगी आप बिल्कुल अकेले हैं, लेकिन आपका जो ग्रुप है ना थोड़ा शालीन है और इनका जो ग्रुप है वो थोड़ा कट्टर है, थोड़ा मैं बोलूंगी बेशर्म है। इनको कुछ भी कहने में, आपकी इज्जत उतारने में भी कोई ये लोग दो बार नहीं सोचेंगे, ऐसे लोग हैं ये। मुझे अपने शब्द ध्यान से यूज करने पड़ते हैं, ये रीडिंग है, लोग देखते हैं, हर उम्र के लोग देखते हैं, तो मैं लिहाज कर रही हूँ, लेकिन आप समझ सकते हैं कि मुझे कितना गुस्सा है इन लोगों पे जब मैं आपके लिए रीडिंग कर रही हूँ। टोटली डेविल एनर्जी में आपको बुरा भला बोलते हैं, बुरा भला साबित करते हैं, लेकिन आपके साथ बुरा भला करते भी हैं ये। तो आप अपनी चीजों का ध्यान रखिए। इनके इस तरह के वैसे आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता है, क्योंकि मैंने आपको कई बार कहा है आप पर आपके एंसेस्टर्स का बहुत बड़ा हाथ है, उनकी ब्लेसिंग्स है, लेकिन उसके बावजूद भी चौकन्ना रहना वो आपका फर्ज है। आपको अवेयर रहना बहुत जरूरी है ऐसे गिरे हुए लोगों से। तो ये आपकी खिलाफत इसलिए नहीं करते कि आप गलत हैं, इसलिए कि ये इनकी आदत है, इनकी फितरत है, इनको बस ये सब करने में मजा आता है, तो इनको करने दे, क्योंकि जिस दिन आपने ठानी ना कि आपको इन्हें सबक सिखाना है, उस दिन इनको कोई आपसे बचा नहीं पाएगा। आइए देखते हैं क्या है एंजल्स के मैसेजेस आपके लिए आज।
अगर आप किसी दुविधा में फंसे हैं तो किसी सीनियर की एडवाइस लें। अगर आपको लगता है किसी बात को लेके आप किसी दुविधा में हैं, हो सकता है इन लोगों के नेचर की वजह से, इस ग्रुप के वजह से आपको कई बार लगता है आप अकेले से पड़ गए हैं, आपको समझ नहीं आता इनसे कैसे डील करना है। ऑफ कोर्स जिस दिन आप समझ जाएंगे ये तो इनका तो पत्ता साफ हो जाएगा, लेकिन अगर आपको अभी ऐसा लगता भी है तो आप जरूर किसी मैच्योर पर्सन की एडवाइस लेके आगे बढ़े। ऐसा आपके एंसेस्टर्स का आपके लिए मैसेज है। अपनी हेल्थ और पीस पर कॉम्प्रोमाइज ना करें, नेगेटिव लोगों से दूर रहें। ये लोग जो आपके पीस को, आपकी शांति को नुकसान पहुंचाते हैं, आप इस पर कॉम्प्रोमाइज ना करें। मतलब आपके एंसेस्टर्स चाहते हैं अब आप कॉल ले लें, आप कोई एक्शन ले इनके खिलाफ और इनको चुप करें। इन लोगों से या तो दूर हो जाए या इनको कोई सबक सिखाएं। जैसे को तैसा इनको सबक सिखाना जरूरी है। फिर से ये रीइंफोर्समेंट आ रहा है मैसेजेस में कि अब आपको चुप नहीं रहना है, अब वो वक्त आ गया है कि आप इनको सबक सिखाएं, इनको इनकी औकात दिखाएं। जैसे को तैसा ये सबक आपको इनको देना है। बहुत जल्द इनको रियलाइज होने वाला है, बहुत जल्द इन लोगों को जो आपके खिलाफ ग्रुप बना के खड़े हैं, आपको आपके खिलाफत करते रहते हैं, आपको हमेशा गलत साबित करते हैं, बहुत जल्द इनको सबक मिलने ही वाला है और शायद आप ही ये सबक का बायस बनेंगे, आप ही इन्हें सबक सिखाने वाले हैं। ऑलरेडी ये रीडिंग में बार बार आ चुका है और आपको अब स्टेप लेना बहुत जरूरी बन गया है, वरना ये आपके पीस ऑफ माइंड को खराब कर देंगे। किसी की दुआ जो आपके लिए है फलीभूत होगी। किसी ने आपके लिए बहुत सारी प्रेयर्स की है, दुआएं दी आपको, जाने अनजाने आपने उनका कोई भला किया होगा, कोई अच्छा काम आपने किया होगा और उनकी जो दुआ है बहुत जल्द आपके लिए काम करने वाली है। अपने वर्ड सोच कर बोले, कोई इनका गलत मतलब ना निकाल ले। फ्रेंड्स, कई बार आप जब टेंशन में होते हैं, दुविधा में होते हैं, स्ट्रेस में होते हैं, तो आप बहुत कुछ ऐसा बोलते हैं जिसका आपका मतलब होता ही नहीं, या आप ऐसे वर्ड्स बोलते हैं जिसका सामने वाला, जो ये आपके खिलाफ का ग्रुप है ना, इसका मतलब जानबूझ के गलत निकाल के आपके खिलाफ इस्तेमाल करते हैं। आप कहना कुछ चाहते हैं, ये इसको तोड़ मरोड़ के कुछ और बताते हैं। तो आपके लिए मैसेज आया, जब आप बोले सोच समझ कर बोले, पार्लियामेंट्री लैंग्वेज का इस्तेमाल करें ताकि ये आपको किसी भी तरह से दबा ना सके। जो भी वार्निंग साइंस मिले उन पर ध्यान दें। जो भी आपके एंजल्स या एंसेस्टर्स या यूनिवर्स आपको वार्निंग साइन देते हैं, कभी आपके साथ जैसा ये गलत कर रहे हैं, आपके खिलाफ है, आप इसे let go मत करें। ये आपको कह रहे हैं कि अब वक्त आया है कि आपको कोई ना कोई एक्शन लेना बहुत जरूरी है लाइफ में इन लोगों के खिलाफ। अपने पासवर्ड्स को सेफ रखें।
आप अपने जो पासवर्ड्स है ना उनका जरा ध्यान रखें। ऐसे पासवर्ड्स ना रखें कि कोई उसका इस्तेमाल करके आपकी फाइल्स को हैक करे, आपके फोन को हैक करे। जरा केयरफुल रहिए क्योंकि इसकी भी कोशिश की जा रही है। ये मैसेज आया आपके लिए। और जो कर रहा है ना उसको फ्लावर्स, पेंटिंग और राइटिंग का शायद बहुत शौक है। यह आपके लिए कोई साइन है, ध्यान दे इस पर। बहुत खूबसूरत मैसेज आया है। अपने पासवर्ड्स का बहुत ज्यादा ख्याल रखें। अपने आसपास पॉजिटिव लोगों को रखें, बाकियों से थोड़ा डिस्टेंस बनाकर रखें। ऑफ कोर्स आपके आसपास पॉजिटिव लोग हैं जो आपको प्यार करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आप लोग है ना बहुत शालीनता से इनके साथ बिहेव कर रहे हैं और इनको ये भाषा आप समझ नहीं आ रही है। तो पॉजिटिव लोगों को तो रखें, लेकिन बाकियों से या तो दूरी बनाए या इनको अच्छा तगड़ा सबक अब आप सिखा तो अच्छा है। कौन कौन आपके सिबलिंग्स या बच्चों के फ्रेंड्स है, ध्यान दीजिए। आपने बहुत ब्यूटीफुल मैसेज आया है कि आपके भाई बहनों के या आपके बच्चों के कौन दोस्त है, इस बात पर जरा गौर कीजिए। शायद अगर यही आपके खिलाफ है ना, आपके सिबलिंग्स या फिर आपके बच्चे, तो इनको भड़काने वाले है कोई। ऑलरेडी आपको पता है कोई मिडिल एजेड लेडी है, या तो इनकी इनके ही पेरेंट्स हैं जो इनको आपके खिलाफ भड़काते हैं, आपके जो बच्चों के फ्रेंड्स हैं, या फिर आपके जो सिबलिंग्स हैं उनके घर के लोग, अगर वो ऑलरेडी शादीशुदा है तो उनके घर के लोग आपके खिलाफ उन्हें भड़काते हैं। पास्ट में से निकल जाए, आगे बढ़े। आप बहुत ज्यादा पास्ट में रहते हैं कि मैं पास्ट को कैसे चेंज करूं, पास्ट में काश मैंने ये नहीं किया होता। लेकिन इस प्रोसेस में आप फ्रेंड्स ये भूल रहे हैं कि अगर आप अपना हाल सुधार लेंगे ना, अपना प्रेजेंट सुधार लेंगे तो आपका फ्यूचर बहुत अच्छा हो जाएगा। आप इस बात पर गौर करें। पास्ट में जो हुआ सो हुआ, अब अपने प्रेजेंट पर गौर करें और अपने प्रेजेंट के बलबूते अपना फ्यूचर इंप्रूव करें। आपके लिए ये मैसेज बहुत अच्छा निकल कर आया है। इमोशनल होकर कोई फैसला मत ले, जो डिसीजन ले पूरे होश हवास में ले। आजकल ऐसा लगता है कि आप बहुत ही जज्बाती होकर डिसीजंस ले रहे हैं। जब बहुत लोग आपके खिलाफ होते हैं, आप इमोशनल होकर कोई गलत डिसीजन ले लेते हैं उनको कुछ दिखाने के चक्कर में। ऐसा मत कीजिए, बहुत ही प्रैक्टिकली डिसीजन लीजिए ठंडे दिमाग से। जब आपको गुस्सा आए या जब आपको रोना आए, जब आपका दिल टूटा हुआ हो, तब कोई फैसला ना ले। फैसला तब ले जब आपका दिमाग शांत हो। आप बहुत अच्छा और सही फैसला लेंगे, ऐसा आपके एंजल्स और यूनिवर्स का कहना है। You are a magnet for abundance, thank universe for it. आपको शायद पता नहीं, आपके अंदर ऐसी चुंबकीय शक्ति है जो एबंडेंस को अट्रैक्ट कर सकती है, बहुत चीजों को अट्रैक्ट कर सकती है जो कि पॉजिटिव है। लेकिन आप उस बात से शायद इस वक्त अवेयर नहीं है, तो अपने लिए अवेयरनेस लाएं कि आपके अंदर ये ताकत है। आप देखेंगे, आप किसी शॉप में भी जाते हैं ना, थोड़ी देर के बाद वहां रश हो जाता है। आप किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं, खाली होता है, आपके आने के बहुत से लोग वहां आ जाते हैं। किसी स्टॉल पे आप जाते हैं, खाली होता है, आपके आने के बाद बहुत लोग आ जाते हैं। तो आप तो एबंडेंस को अट्रैक्ट करते हैं। इस बात के लिए अपने एंसेस्टर्स और यूनिवर्स को ढेर सारा thanks कीजिए कि आप में ये ताकत है, आप में ये शक्ति है।
कोई आपकी पावर, ताकत को स्टील करना चाहते हैं। शायद आप ये बात को नहीं समझ रहे, लेकिन आपका खिलाफ खड़ा ग्रुप ये बात को जानता है और आपसे ये एनर्जी को स्टील करने के लिए आपको कमजोर करने की कोशिश कर रहे हैं। आपको चौकन्ना रहना चाहिए, अपनी इस एबंडेंस की ताकत को पहचानना चाहिए और किसी के साथ इसे शेयर मत कीजिए। इसको इजीली उनके हत्थे नहीं चढ़ने देना है आपको अपनी पॉजिटिविटी को। जो आपसे बदला लेना चाह रहे हैं उनकी उल्टी गिनती शुरू हो गई है। जो आपसे बदला लेते हैं, आपके खिलाफ कुछ ना कुछ करते हैं, उनकी उल्टी गिनती शुरू हो गई, क्योंकि आपके एंसेस्टर्स और यूनिवर्स उनको कतई क्षमा करने के मूड में नहीं है। आपको तो इस बात को सेलिब्रेट करना चाहिए। आइए एक और कार्ड निकाल के रीडिंग को करते हैं कंप्लीट। अपनी ज्वेलरी, मनी, पेपर्स को सेफ रखें। मैंने तो ये आपको बाल और नाखून के लिए भी कहा है। आपको इसके अलावा अपनी ज्वेलरी, पैसे और पेपर्स को सेफ रखना है, अपने पासवर्ड्स को सेफ रखना है। खास तौर पे आपके लिए मैसेजेस आए हैं। बहुत चौकन्ना रहना है फ्रेंड्स, आपको डरना नहीं है। डर से आप कमजोर पड़ेंगे, चौकन्ने रहने से आप हिम्मत हिम्मत वाले बनेंगे। आपको पता लगेगा सामने वाले को कैसे हराना है। तो आज के जो मैसेजेस आए हैं आपके लिए, आज की जो रीडिंग है उसमें से क्या क्या रिजोनेट हुआ, आपको किन लोगों पर शक है, ये सारा आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। फ्रेंड्स, अगर आपको मुझसे पर्सनल रीडिंग बुक करवानी है तो आपको जीमेल करना है मुझे, और मेरा जीमेल एड्रेस मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है। इसके अलावा फ्रेंड्स, आज का एफर्मेशन है टिट फॉर टैट, जैसे को तैसा। ये आपका एफर्मेशन है। कुछ ना समझ आए, I claim this reading या छोटा सा यस, और आप देखेंगे कैसे आपके फेवर में सब कोई, सारे ancestors, spirit guides, angels, universe आपके लिए एक्टिवेट हो जाएंगे और ये जो आपके खिलाफ कुछ ना कुछ करते रहते हैं ना, इनको जबरदस्त सबक सिखाएंगे। और सबक आप ही सिखाएंगे, बस वो आपको गाइड करेंगे इनको सबक सिखाना तो कैसे सिखाना है। तो फ्रेंड्स, आज की रीडिंग होती है complete. Love you all, see you soon, your friend Madhura. Bye bye.